दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको चेंज करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको चेंज कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है फिर भी आप अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का जो सेटिंग है उसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। फ़ोन का सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ से आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा, जहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाई देते हैं। अब यहाँ से आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तब यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है गूगल का। यहाँ पर आपको सिंपली गूगल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ से आपको मैनेज योर गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप मैनेज योर गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तब यहाँ से आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलता है। अगर आप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ से आपने अगर कई सारे email आईडी क्रिएट कर रखे हैं, अगर आपको कोई दूसरे email आईडी का पासवर्ड चेंज करना है तो उस email आईडी को आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ से हमें इसी email आईडी का पासवर्ड जो है वो चेंज करना है, तो यहाँ से हम इसे सेलेक्ट रहने देते हैं। ध्यान दीजिएगा, आपका जो email आईडी यहाँ पर सेलेक्ट रहेगा उसी email आईडी का आपका पासवर्ड चेंज होगा। अब यहाँ पर आप जब लेफ्ट साइड की ओर स्लाइड करेंगे तब यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है सिक्योरिटी का। सिंपली आपको सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ से आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है। जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तब यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है पासवर्ड का। तो यहाँ पर आपको सिंपली जो है पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने कुछ इस तरीके से यूज़र इंटरफेस ओपन होगा। अब यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको यहाँ पर इंटर कर देना है। अगर आपको अपने email आईडी का पासवर्ड याद नहीं है तो यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है फॉरगेट पासवर्ड का। यहाँ से आप सिंपली अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको फॉरगेट कर सकते हैं। तो यहाँ से हमें अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको याद है, तो यहाँ पर हम सिंपली उसे इंटर कर देते हैं। पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ से सिंपली आपको जो है नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन होगा, जहां पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देते हैं। एक ऑप्शन है न्यू पासवर्ड का और सेकंड वाला ऑप्शन है क्रिएट न्यू पासवर्ड का। यहाँ पर क्या करना है, आपको सिंपली एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। ध्यान दीजिएगा आपको पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग क्रिएट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको उस पासवर्ड को यहाँ पर कंफर्म कर लेना है। तो यहाँ से हम उस पासवर्ड को क्रिएट करके यहाँ से कंफर्म कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ से सिंपली आपको जो है चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तब आपका जो email आईडी का पासवर्ड था वो सक्सेसफुल तरीके से चेंज हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से हम अपने email आईडी का जो पासवर्ड है उसको चेंज कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसे वीडियो के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।